नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne मेरी नज़र से। कुछ दिन पहले केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने विनायक दामोदर सावरकर की एक नई बायोग्राफी लॉन्च किया था। अपने भाषण में उन्होंने दावा किया, ये आइकॉनिक हिंदुत्व नेता ने महात्मा गांधी की सलाह पर ब्रिटिश सरकार को मर्सी प्ली लिखी थी। इस दावे से विवाद छिड़ गया। आप सभी जानते हैं सावरकर ने 1911 में अंडमान के सेलुलर जेल भेजे जाने के तुरंत बाद से मर्सी पिटिशंस की एक लंबी श्रृंखला फाइल की थी। आज मैं इस बात पर चर्चा नहीं करूंगा कि उन्होंने महात्मा गांधी की सलाह पर इन्हें दायर किया था या फिर नहीं। इसके बजाय मैं चर्चा करूंगा सावरकर कौन थे और हम भारतीयों को उन्हें कैसे याद करना चाहिए या कैसे याद रखना चाहिए। क्या वे वीर थे या कायर? Was Savarkar a staunch nationalist as his supporters make him out to be, or was he someone who helped colonial forces by promoting divisiveness amongst Indians? Savarkar की आकलन की बात की शुरुआत मैं 1906 के london में अक्टूबर की एक सर्द शाम की घटना से करूंगा। One Brahmin, a Maharashtrian Brahmin, was sauteing prawns in his room in India House and he was playing host to a vegetarian Vaishya Gujarati who was in town to lobby for the rights of Indians living in South Africa. भोजन तैयार होने के बाद उन्होंने अपने मेहमान को खाने के लिए आमंत्रित किया। अतिथि ने कहा वे शाकाहारी था। सुनने पर होस्ट ने मजाक में कहा, बिना एनिमल प्रोटीन खाए आप अंग्रेजों की ताकत को कैसे चुनौती दे सकते हैं। सावरकर और गांधी के बीच ये पहली मुलाकात थी। Their different choices of food were symbolic of a lifelong dichotomy between their political outlooks. Savarkar viewed nationalism from an exclusivist prism, while Gandhi was wanting to unite every community irrespective of their religious identity.
उस समय सावरकर london में 23 साल के कानून के छात्र थे। गांधी महात्मा नहीं थे और तब केवल एक भारतीय वकील थे। वे जोहान्सबर्ग में सत्याग्रह शुरू करने की तैयारी कर रहे थे। दोनों भारत के गौरवशाली अतीत को फिर से जीवित करना चाहते थे, परंतु गांधी की राम राज्य का आदर्श सावरकर के हिंदू राष्ट्र की कल्पना से बिल्कुल अलग था। उस सर्द शाम गांधी सावरकर के घर से ना सिर्फ खाली पेट लौटे, उन्हें सत्याग्रह के लिए भी समर्थन नहीं हासिल हुआ। The meeting disturbed Gandhi immensely. As late as 3 years later, he wrote to Gopal Krishna Gokhale. He shared his remorse about Savarkar's viewpoint of adopting violence as a legitimate political tool to overthrow the British. ऐसा लगता है हिंसा और हिंसक गतिविधि ने सावरकर का साथ कभी नहीं छोड़ा। 5 फरवरी 1948 को गांधी जी की हत्या के छठे दिन सावरकर को उनके हत्या के षड्यंत्र में शामिल होने के जुर्म में गिरफ्तार किया गया। He was acquitted a year later in February 1949. But the Jeevan Lal Kapoor Commission of Inquiry into conspiracy to murder Mahatma Gandhi that was appointed later, it stated that the needle of suspicion pointed to Savarkar's involvement in the plot. इस बात में कोई शक नहीं, सावरकर के ऊपर जो सबसे बड़ा विवाद है वो महात्मा गांधी की हत्या से जुड़ा है। ये सावरकर की विरासत पर दाग है जिसे आज की सरकार धोने की कोशिश कर रही है। That is why Rajnath Singh's effort to seek a character certificate from a Gandhian memory is certainly paradoxical. ये विशुद्ध रूप से एक गांधीवादी ठप्पा के महत्व को अंडरस्कोर करता है। There is need to have ultimately the legitimacy of Gandhianism if you want to resurrect Savarkar in this country. In the early years of his political activism as a student, Savarkar was inspired by Bal Gangadhar Tilak and this Hindu revivalist outlook.
लेकिन जब वे राष्ट्रीय आंदोलन का हिस्सा बने तो सावरकर ने अभिनव भारत सोसाइटी की गतिविधियों को बंगाल के क्रांतिकारी राष्ट्रवादी ग्रुप अनुशीलन समिति के साथ तालमेल बिठाने का काम किया। london में भी सावरकर क्रांतिकारियों के एक समूह में शामिल हो गए। आर्म्ड रिबेलियन के माध्यम से वे भारत को मुक्त करना चाहते थे। He set up Abhinav Bharat Society in London and started attending Sunday meetings of Free India Society founded by Madam Bhikaji Cama. बहुत जल्द विनायक दामोदर सावरकर ने Giuseppe Mazzini, spearhead of the Italian revolutionary movement, उनकी जीवनी का मराठी में अनुवाद किया। 1908 में उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम अठारह नामक एक पुस्तक लिखी। इस किताब में उन्होंने 1857 की क्रांति को हिंदू मुसलमान एकता का एक अद्वितीय उदाहरण बताया। सावरकर के हिसाब से हिंदू और मुसलमान इकट्ठे हुए, इसीलिए अंग्रेज शासन को इतना बड़ा झटका लगा था। Soon India House became the center of revolutionary activity in London and Savarkar played a significant role in furthering its cause. He also couriered pistols to India. One of these was used to assassinate a British magistrate who sentenced his elder brother, G.D. Savarkar, to prison. The charge? Writing patriotic songs deemed seditious by the British. Savarkar Madan Lal Dhingra और उनकी क्रांतिकारी गतिविधियों से भी जुड़े थे। उन्होंने एक ब्रिटिश अधिकारी को गोली मार दी थी। ढींगरा की बात कर रहा हूं। British law finally caught up with Savarkar and he was deported back to India for involvement in what came to be known as the Nasik conspiracy case. जब उन्हें भारत वापस लाया गया तब वे 27 वर्ष के थे। सावरकर तब तक एक राष्ट्रीय नायक बन गए थे। उन्हें वीर कहा जाता था। उनकी क्रांतिकारी गतिविधि और इंग्लैंड एवं यूरोप में बहादुरी के बारे में बहुत कुछ लिखा गया था। There were many ideological confusions in Savarkar at that stage, but we can leave that out for the moment due to paucity of time. I have detailed these out in my book, The RSS, Icons of the Indian Right. Savarkar के राजनीतिक जीवन को तीन चरणों या फिर फेजेस में विभाजित किया जा सकता है।
पहला, जब उन्होंने क्रांतिकारी राष्ट्रवाद और हिंदू राष्ट्रवाद के बीच में संतुलन बनाया। यह चरण 1910 में उनके इम्प्रिजनमेंट और सेलुलर जेल में डिपोर्टमेंट के साथ समाप्त हुआ। इस चरण में उनकी गतिविधि के लिए उन्हें वीर कहा जाता है। The second phase of his life began in 1911 with his confinement in the Andamans and continued till 1937. इस फेज के दौरान उन्होंने अपना मौलिक काम लिखा, हिंदुत्व, हिंदू कौन है। It was this seminal work in which he codified the Hindutva idea that ensured that future generations of Hindutva supporters would treat him as a revered guru, a proponent of Hindu Rashtra, someone who codified Hindu nationalistic thought. उनके जीवन के इस पड़ाव में वीरता के कोई अंश नहीं है। ये वही दौर है जब उन्होंने जेल में अंग्रेजों को मर्सी पिटिशंस लिखी थी। इन याचिकाओं के कारण अंग्रेज उनके साथ नरमी बरतते हैं। उन्हें अंडमान जेल से तो छोड़ दिया गया, लेकिन पुणे और रत्नागिरी के जेलों में रखा गया। गौरतलब है, चूँकि वे क्रांतिकारी राष्ट्रवादी रहे थे, इसीलिए उनकी लगातार चल रही इम्प्रिजनमेंट के खिलाफ काफी नेशनलिस्ट लीडर्स ने आवाज उठाई थी। उन्हें छोड़े जाने के लिए अर्जी भी दी थी। Paradoxically, even the Indian National Congress passed a resolution in 1923 calling for the release of Savarkar. In a nutshell, Vinayak Damodar savarkar के जिंदगी के पहले दो फेजेस को हम इस तरह से समराइज कर सकते हैं। पहले सावरकर हिंदुस्तान में बड़े होते हैं, उन्हें स्कॉलरशिप मिलती है, वो राष्ट्रवादी गुटों में शामिल होते हैं, विलायत चले जाते हैं। london में इंडिया हाउस में रहते हैं, वहां भारतीय क्रांतिकारी राष्ट्रवादियों के साथ शामिल होते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर एक अच्छी किताब लिखते हैं जिसमें हिंदू मुस्लिम यूनिटी की नेसेसिटी की बात करते हैं। 1910 में नासिक के कलेक्टर के हत्या में शामिल होने के आरोप में london में गिरफ्तार होने के बाद उन्हें काला पानी भेज दिया जाता है। दूसरे फेज में सावरकर का हृदय परिवर्तन उनकी किताब हिंदुत्व हिंदू कौन है और उनके पिटीशन से स्पष्ट होता है।
वे साथ साथ उपन्यास और नाटक भी लिखते हैं जो सांप्रदायिक तौर पर भड़काऊ होते हैं। सावरकर राजनीतिक तौर पर रेप के इस्तेमाल को जायज ठहराते हैं। हिंदुस्तान के लिबरल, प्रोग्रेसिव और सेक्युलर लोगों की परेशानी सावरकर की राजनीतिक जिंदगी के दूसरे और तीसरे दौर से है। सावरकर की राजनीतिक करियर का तीसरा फेज 1937 में शुरू होता है। उन पर लगे गए प्रतिबंध हटा दिए जाते हैं, वे hindu mahasabha के अध्यक्ष बन जाते हैं और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान ब्रिटिश शासन के साथ कोलैबोरेट करते हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट का समर्थन नहीं करते हैं savarkar। It is during this phase Nathuram Godse is nurtured by Savarkar in various capacities. India's right-wing forces harp only on Savarkar's role during the revolutionary nationalist phase of his life and not his divisive and violent preachings in the second and third phases of his life. I hope I have succeeded in very briefly explaining how there are two distinct Savarkars and why people like us are open to appreciating his life in the pre-Andaman phase. And yet, why do we have major disagreements with the later part of his life? इसी वजह से सावरकर के ग्लोरिफिकेशन का विरोध करना चाहिए। थैंक यू एंड धन्यवाद।